भाईयो नमस्कार भाईयो आज AGM साब ये बताएंगे कि कौन सी घंणा पिर जाती किसान भाईयों के लिए हितकारी है और किस तरीके से किस दवाई का पिरियोग करके किसान भाईयों को अच्छी आमदनी होगी तो चलो चलते हैं AGM साब के पास हाँ जी नमस्कार जी किसान भाईयों को नमस्कार जी मेरा राम परमुत मार जी में वेव चीनी मिल में लोरा यूनिट में AGM के फट्वक कार जी किसान भाईयों में आपसे साजा करना चाहों जिलने भी हमारी रिसर्च सेंटर हैं आज तक सुरू से लेके हजारों वराइटियां करीपी 200 वराइटि 0238 रेड रोट के संपर्क में आई है उसके कारण कई मिले तो जो है अपनी कैफेसिटी के नुसर गन्ना ही प्राप नहीं कर पा लिए हमारी चीनी मिल एरिये में भी इस बीमारी ने पैर पसा रहे हैं जिसको हमको हजारों हेक्ट्रियार गन्ना जो है हमारा खराब हुआ है उसको भरपाई करने के लिए तेको समय के साथ बदलना बहुत जरूरी है एक आदमी कोई सही काम कर रहा है अगर ट्रेक से मामला उतर जाता तो फिर रहना दूसरा कोई option रखना चाहिए इस समय कासकारों के बीच में तीन वराइटियां इस तरह की हैं जो भरपूर पार देने वाली वाली जिसमें पहली की बारे में मैं आपको बताना चाहूंगा आप देखिए यह 018 गना है क्या इस वराइटी की खासियत कि यह 0238 के साथ ही रिलीज हुई थी 2009 लेकिन कासकारों में ब्रांती है कि 38 की पेड़ी अच्छी नहीं होती है इसकी पेड़ी भी इसमें तो तीन बातों की सावधानी रखनी पड़ेंगी पहला यह कि टाइप कि प्लांटिंगम कि समय पर कर रहे हैं इस बुआई के लिए आप सितंबर अक्टूबर से देखें मार्च और 20-10 अपरेल तक इस गन्ये की बुआई कर सकते हैं क्या इसकी थोड़ी आख जो है लेट जमाव कर दी तो इसकी आख है आप देखेंगे अगर इसकी बुआई हमने समय पर कर दी और जो इसकी रिकमेंडेट डोस है वो हमने फसल को दे दी तो निशीत रुख से इसकी पैदावार बहुत अच्छी हो पेड़ी के लिए हम कासकार से बिरना चाहेंगे कि तीन- छोड़ देते हैं लेवर के दुवारा गन्ना कटवाया लापरवाई से गन्ना कटवाया और किसान उस तीज को दिहान नी देते विल्कुल विल्कुल बहुत अगर एक इकड़ में आपने 2-2 इंच 2.5 इंच के टुकड़े छोड़ दिये हैं जमीन के नीचे तो आपका चा चार कुंटल गन्ने का दाम लगल चारती अब बारे करीब 17-1800 रुपए होता है उसके बाद दूसरे नुक्सान क्या है बतोवेट कर नुक्सान हो गया कासकारों के नुक्सान के साथ साथ चीनी मी लगाई नुक्सान क्योंकि सबसे ज्यादे चीनी जो नीचे वाला एरिया करना पाइगा जो कल्ला ऊपर से निकलता है वह गन्ना तो कल्या बनेगा जिए जमीन से निकल आए पहला तो लिए इसके बदर करें ऊसके बाद एक स्फरे है आप एक एकड़ खेत में 1500 लिटर पानी ले ले लें उसमें 2 kg, 0.5 kg यूरिया मिला दें और 50 ml इताफोन एक EP50 के नाम से गेमिकल आता है EP50 मिला लें उसमें इथरल कहते हैं उसको और 100 g हैज़ाश्टाप और 100 g अच्छी तर से घोल बनाके जो हमारी गन्य की नाली है जो ठूट है हमारे उनको पत्तियों को साब कराके आप उस पर किस्प्रे करवाते हैं तो आपका जो नोर्मल विधी में आपका एक महीना देड़ महीना कल्णा निकलने में लेगा वह आपका जो है 12-13-14 दिन में जो है गन्य के न्यगें निकलने सुरू हो जाएंगे इससे क्या होगा कि जतनी मात्रा में ज्यादे आंकूरण निकलेंगे आधे वह ही गन्ये वनें यह कासकार अभी बभाव में यह वाली कृणाएं ना करके अपना जो देशी तरिका वह अपनाते जिसके काराण यहां वार्इ वराइटी कोई खराब नहीं होती है केवल हमारा कार्य करने के तरीकों में रंतर हो सकता है वहना आप दूसरी बराइटी पर आपको ले चलता हूं यह देखिए 15-20 यह नई वेराइटी चार साल पहले रिलीज भी थी बहुती मजबूत गन्ना है जैसे हमारा 18 गन्ना गरिको क सबसे बढ़ने कम समय लेंगे तो आपका आगे तक पूरा पूरा दस बारे फिर लंबा गन्ना बन जाएगा भरकूर पैदावार क्या है जब कहते साब इसको शयार खाते जो मेठी चीज़ा उसमें नुक्सानती होगा हीड़े लगे आदमी भी खायेंगे सूर भी खायेंगे पसू भी खायेंगे अरिया काम पियों से यह अनुरौद है कि अगर एक तेड़् घर कर दे तो 38 को बीट करने वाली और एक क्सान हो के पंद्रे जीरो तेइस वाराइटी है बीज मिल जाएगा हमारे पास इसका करीब करीब एक लाग कुंटल गन्हा है बहुत अच्छी वाराइटी उसके बाद एक वाराइटी और है दिवल नाप जो यह भी चांसा पहले आई थी 14201 पंद्रे जीरो तेइस और 14201 में बस थोरा इसका कोई जबाब नहीं जमीन के लिए भी एरिक मंडिड है और जो क्वार काति के हमारे कासकार लोग भाई गन्हा बोना चाहते हैं इस वाराइटी को अपना ले निश्ची तुरुक्सा सोकुंटल के उपर दीगे की पैदावार यह वारे की गिरने की समस्थ्य भी नहीं सवकुंटल का रिकार बनाएगी जो है, बनाएगी प्रुफ। एक जानकारी ओर चाहिए थी जैसे किसान भाई इन बिज्जों सा हटक है जो रिजैक्ट वराइटी की और बढ़ रहे हैं बहुत जोड़ से उस पर एक वो चाहिए था आपका देखो देवल साथ गन्ना बोना बहुत आसान है सारी समझाती जो गन्ना बिचन जाता है जी गन्ना परकार के नियम लागव दटने में कोई नियम आप दस मीं का गन्ना बह सकते हैं सब गन्ना बह सकते हैं तो स्ब तरह की बाद देखी जाती है कि परके आपका अरली है तो सभी परेशानियों से बचने के लिए मेरा कासकार वायों से यह नुरोद है सीधा सच्छा गंडा वह है कोई बहुत से कासकार हम लोगों से कहते हैं कि सब भी पिच्छान माया है दूसरी वराइटी है बिलकुल नहीं देखिए फैरेंटाइन लो होता है कासकार बिलकुल स्वेतन यह कोई भी वरायटी लाके अपने खेत में बहुत दें नियम से बंदे हुए हैं जो वरायटी हमारे इस छेतर के लिए उत्तर परदेश के लिए रिकमंड नहीं की गई है उत्तर परदेश करना विकास विबाग के दोवारा हम कासकार वायों से यह अनुरोद करेंगे कि उ आने वाले समयमन को परिशानी हो सकते जी अच्छा एक जानकरी ओड़ चाहिए थी जैसे यह वेरायटियां है किसान भाईयों के सामने एक दिक्कत आरी जो जीरो दोसो और तीस कुछ किसान भाई अब भी जीरो दोसो और तीस की तरब को बढ़ रहे हैं क्या उन्हें बवा हम कासकर भाईयों से इस वारे में यह कहना चाहेंगे अगर 38 अब वोना पड़ जाए उनको क्योंकि एक साल में बदलाव संभाव नहीं है तो ऊपर का जो दो बटा तीन हिस्सा जो होता है उसको बीज की रूप में इस्तेमाल करें उसको सबसे पहले जिस खेत में बोने जा बीज का बीमारी दूर करने के लिए उसको फंजी साइड और इंसेक्टी साइड में भिगोना बहुत जरूरी है शोटकट नहीं अपनाएं अगर सबसे अच्छा यह है कि जिस दिन गन्ना वोना उससे एक दिन पहले अपना वह बीज त्यार कर लें कासकार भाईयों के पास प्रालियां है उसमें पॉलिथीन बिशाक है और पानी भरके दवा मिलाकर रात भार अगर उसको डुबो दें अर्टिसी गन्ना वोना चाहरे है तो एक नमबर का बीज हो जाए है इसमें और दूसरा जो है एमीडा है या कोई भी एक कीट ना सक है कोई भी ले सकते हैं अग पंजी साइड आती है एक डाश्टाफ वोट वो दीजिए उसके बाद अच्छी तरसे घोल के उसमें घड़ी में देखके कम से कम आदा घंटा तो वो तुकड़ा रहना चाहिए क्या है हमारे यहां पे अगर दवाई चीपक जा रही है वो मायने नहीं रखती है जो हमारा क कासकार क्या करते कुछ लोग बाई करते उपर से इस पर एक डाश्टाफ का गलत है साथ बिल्कुल जब तक दवा हमारे टुकड़े के गूड़े में नहीं जाएगी वह असरदार नहीं हो तो यह हम संदेश देना चाहेंगे कि सीधी सची वेराइटी वह आम कासकार है तो भरपूर गन्ने की पैदावार लें और नहीं वेराइटियों का गन्ना वह है जी बिल्कुल सही बात है भाईयों कितनी सही बात कई बीज के बारे में सही बीज का चैन करें एजीम साम ने बिल्कुल सही बात कह रहे हैं कि जो भी गन्ना वोएं और 0238 खासकर उसका ट्रीटमेंट जरूरी है और जमीन सोधन भी जरूरी है और यह जो नई वेराइटियां हैं सभी किसान भाई थोड़ा थोड़ा करके लगाए अपने खेत में उसकी पैदावार का पता चलेगा औ और यही पता चलेगा कि कितनी दवाईयं मांगते हैं तो भाईयो वीडियो आपको कैसी लगी यह कैमेंट नों जरू बताएं धन्यवाद नमस्कार